हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Alok Bajpai और आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के number one study channel wifistudy पर। और आप लोग इस समय जुड़े हुए हैं wifistudy 2.0 official YouTube channel पर। तो आप सारे लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और आज की क्लास में हम लोग बहुत ही शानदार जानदार यहाँ पर क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं जो आपके डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम को लेकर के हैं यहाँ पर। तो एक बार जल्दी से जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ में यहाँ पर जुड़े हुए हैं सभी लोग भाई एक बार सेशन को शेयर जरूर कर दीजिएगा, सेशन को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। ठीक है बच्चे, अब देखिए एक चीज़ जरूर याद रखना है, ऐसे विद्यार्थी जो R A S R P S C की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन रहने वाला है। तो एक बार हम सभी लोग यहाँ पर जितने लोग भी जुड़ रहे हैं उन सभी लोगों से कहना चाहेंगे कि भैया देखो R P S C S I वाले विद्यार्थी बहुत मैसेज किए थे, वो लोग बिल्कुल इस बात के लिए बेफिक्र रहेंगे। देखिए सर gs में होता क्या है, क्वेश्चन के लेवल में चेंज होता है, बस क्वेश्चन का लेवल आपका चेंज हो सकता है और एक क्वेश्चन को कई तरीके से पूछा जा सकता है। इस बात का आप सभी लोगों को बहुत ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो जितने भी विद्यार्थी हमारे साथ में यहाँ पर जुड़े हुए हैं सभी लोग देख सकते हो कि भाई Unacademy पर सितंबर ऑफर चल रहा है। इस सितंबर ऑफर में अगर कोई विद्यार्थी दो साल का एसएससी का सब्सक्रिप्शन लेता है तो आठ महीने का फ्री सब्सक्रिप्शन उसको दिया जा रहा है। अगर कोई एक साल का लेता है तो चार महीने फ्री, छः महीने पर दो महीने का फ्री सब्सक्रिप्शन। कॉम्बो में दो साल पर एक साल और एक साल पर छः महीने फ्री सब्सक्रिप्शन। इसके अलावा आपको अतिरिक्त डिस्काउंट भी मिलेगा अगर आप ये कोड लगाएंगे हमारा ए बी सर्टेन, इससे आपको यहाँ पर अतिरिक्त डिस्काउंट भी मिलने वाला है। तो सारे के सारे विद्यार्थी जितने लोग भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं यहाँ पर सभी के सभी विद्यार्थी एक बार सेशन को भैया शेयर कर दीजिए सबसे पहले। बिल्कुल जितने लोग जुड़े हुए हैं यहाँ पर सारे लोग एक बार सेशन को शेयर जरूर कर देंगे। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग बेहतरीन तरीके से महत्वपूर्ण सेशन की। तो ये तो बात हो गई भाई आपके सब्सक्रिप्शन को लेकर के जो विद्यार्थी अवेयर हो जाए। दूसरी चीज, कॉम्बैट में अगर भाग नहीं लेते, कॉम्बैट का मतलब ऐसे समझिए कि आपका एक टेस्ट है, वो टेस्ट हर एक संडे को हो रहा है बारह बजे। इस बार कुछ मेगा है, मेगा मतलब महा कॉम्बैट है जो कि 19 सितंबर को होने वाला है बारह बजे, और इसमें पार्टिसिपेट वही विद्यार्थी करेंगे जो पहले से इनरोलमेंट करेंगे और फ्री है इनरोलमेंट। आपको बस इनवाइट कोड में ए बी सर टेन लिख करके और फटाफट से इसमें इनरोलमेंट कर लेना, और अप टू हंड्रेड परसेंट टॉप तीन हजार रैंकर जो होंगे उनको अप टू हंड्रेड परसेंट यहां पर स्कॉलरशिप भी दी जाएगी। बहुत बेहतरीन मौका है। बिल्कुल ग्यारह बजे भी क्लास है आपकी, एक अलग क्लास है।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले सवाल के ऊपर सीधे आ गया भाई, सेब के खाने योग्य भाग को क्या कहते हैं? जो सेब का खाने योग्य भाग है उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? गूदेदार पुष्पासन, मध्य फलभित्ति, भ्रूणपोष या एरिल। क्या आंसर होना चाहिए भैया? और जितने लोग भी जुड़े हुए हैं एक बार शेयर जरूर किया करो भाई सेशन को। देखो जो हमारा रेगुलर क्लास है वो 11 बजे रहता है, अभी 11 बजे भी एक क्लास रहेगा आपका, ठीक है। और इसके बाद 10 बजे क्लास कहाँ पर है? wifistudy मेन चैनल पर 10 बजे क्लास है। इसका आंसर क्या होगा? सेब का खाने योग्य जो भाग होता है वो गुदेदार पुष्पासन होता है। एरिल बहुत पूछा जाता है, एरिल आपका लीची का खाने योग्य भाग एरिल होता है, और मुजफ्फरपुर में लीची अनुसंधान संस्थान भी है। बर्तन बनाने में प्रयुक्त जर्मन सिल्वर किसका मिश्रण है? तांबे का, जस्ते का, तांबा टिन, तांबा चांदी, तांबा जस्ता और निकिल। क्या हो जाएगा भाई जर्मन सिल्वर? फटाफट से आंसर कीजिए बच्चे। जर्मन सिल्वर जो है वो क्या हो जाएगा? एक बार तेजी से आप सारे के सारे विद्यार्थी लोग आंसर करेंगे बच्चे, क्या सही उत्तर होगा इसका? देखो भैया बहुत ध्यान से समझने की जरूरत है इस क्वेश्चन को, आपको बहुत ध्यान से समझने की जरूरत है। जर्मन सिल्वर पूछा गया है और जर्मन सिल्वर में यह पूछा गया है कि भाई कौन कौन सी चीज़ें होती हैं। अगर जर्मन सिल्वर में आपसे कभी भी पूछा जाएगा कि कौन कौन सी चीज़ें होती हैं तो आप इजीली बता सकते हो। जर्मन सिल्वर में आपका कॉपर होता है, जस्ता होता है, निकिल होता है, ये तीनों होते हैं। तांबा और जस्ता जब मिलेंगे तो ब्रास बनाएंगे, ब्रास के मतलब पीतल बनेगा। तांबा और टिन मिलेंगे तो ब्रॉन्ज बनाएंगे, ब्रॉन्ज के मतलब बच्चे कांसा होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी की भूपर्पटी में सबसे अधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? ऑक्सीजन, सिलिकॉन, एल्युमिनियम, लोहा। ऑक्सीजन, सिलिकॉन, एल्युमिनियम, लोहा, क्या हो जाएगा भैया? बोलिए। शिवेंद्र, सोनिया, राजस्थान, जितने लोग जुड़े हुए हैं, राघव गुप्ता, फटाफट आंसर करते जाओगे भैया। शेयर एंड लाइक जरूर कर दीजिएगा सेशन को। देखो बच्चे, इसका सही आंसर जो है वो आपका क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑक्सीजन। क्या हो जाएगा सही उत्तर? ऑक्सीजन हो जाएगा। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। ग्रीनोसाइड जो है वो किस तत्व का अयस्क है? Cobalt, cadmium, nickel, uranium.
ग्रीनोसाइट अगर पूछा जाएगा तो ये हो जाएगा आपका कैडमियम का। कैडमियम का सिंबल हम लोग सीडी जानते हैं। यूरेनियम का एक बड़ा प्रसिद्ध अयस्क है जो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, याद रखना है, पिच ब्लेड यूरेनियम का अयस्क है। एक ऐसा विटामिन जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है वो कौन सा विटामिन है? विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। ठीक है भाई, कैडमियम ये ग्रीनोसाइट कैडमियम का एक अयस्क है, कोबाल्ट का स्मेलाइट हो गया, निकिल का मिलराइट हो गया, पिच ब्लेड हो गया भाई यूरेनियम का। पाकिस्तान के पहले राष्ट्रपति कौन थे? मोहम्मद अली जिन्ना थे या इस्कंदर मिर्जा या अयूब खान या लियाकत अली खान? फटाफट से आंसर कीजिए भैया। देखो बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है। पाकिस्तान के पहले राष्ट्रपति पूछे गए हैं, पाकिस्तान के पहले राष्ट्रपति हैं भैया इस्कंदर मिर्जा, और पहले प्रधानमंत्री हैं लियाकत अली खान। पहले गवर्नर जनरल जो थे वो मोहम्मद अली जिन्ना गवर्नर जनरल थे। ठीक है, अगला सवाल, हरिजन सेवक संघ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? महात्मा गांधी, भीमराव अंबेडकर, घनश्याम दास बिरला, ठक्कर बापा। देखो कभी भी अगर आपसे सवाल पूछा जाएगा तो हरिजन सेवक संघ के अध्यक्ष बच्चे घनश्याम दास बिरला, घनश्याम दास बिरला और भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष हैं। इन्होंने आर्टिकल नंबर 32 को संविधान की आत्मा भी कहा है। ठीक है, महात्मा गांधी जी हरिजन सेवक संघ के संस्थापक थे। अस्पृश्यता को मिटाने के लिए 1932 में महात्मा गांधी जी ने यह संगठन स्थापित किया था। इसका मुख्यालय दिल्ली के किंग्सवे कैंप में स्थित है। बेदरा का युद्ध किन दो यूरोपियों के बीच में लड़ा गया था? वेदरा सत्रह सौ उनसठ वेदरा का युद्ध। जय हिंद भैया, कैसे हो? फटाफट आंसर कीजिए भाई। बेदरा का युद्ध जो है वो किसके किसके बीच में लड़ा गया? सत्रह सौ उनसठ में ब्रिटिश और डच के बीच में। अब अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच में इसके एक साल बाद 1760 में एक युद्ध होता है जिसको बैटल ऑफ बैंडीवास कहते हैं। बैटल ऑफ बैंडीवास जो है वो 1760 में अंग्रेज फ्रांसीसियों के बीच में होता है। लोक अदालत पहली बार किस राज्य में आयोजित की गई थी? लोक अदालत महाराष्ट्र, गुजरात, बिहार, केरल। फटाफट आंसर कीजिए भैया। लोक अदालत जो है वो पहली बार किस राज्य में आयोजित की गई थी? इस प्रश्न का उत्तर बताइए भैया फास्ट। देखो बच्चे, लोक अदालत की अगर कभी भी बात करते हो तो लोक अदालत जो आयोजित की गई वो भैया गुजरात में। पहली बार कहां पर आयोजित की गई लोक अदालत? आपका आंसर क्या हो जाएगा भैया? गुजरात हो जाएगा। अगला सवाल है, पाकिस्तान की पहली राजधानी क्या थी? इस्लामाबाद, रावलपिंडी, कराची, लाहौर। जिन्ना का पैलेस भी भैया कहां पर स्थित है? कराची में। तो इस्लामाबाद से पहले जो कैपिटल थी वो कराची थी। लाहौर रावी नदी के किनारे है।
ठीक है, ये आप लोग यहां पर लोकेशन देख सकते हो, ये पाकिस्तान का मैप हो गया इस तरीके से। और यहां पर अगर हम लोग देखते हैं देखो जो बड़ी बड़ी जगह हैं, ये मुजफ्फराबाद है, ये इस्लामाबाद है, ये पेशावर है, ये रावलपिंडी है, ठीक है, ये लाहौर है, ठीक है, याद रहेगा, ये लाहौर है। और देखिए ये मीरपुर खास है, ये बहुत चर्चा में रहता है, ठीक है। ये एक मैप है, एक लंबे आकार में पाकिस्तान का यहाँ पर मैप आपको दिखाया गया है, ठीक है बच्चे, याद रहेगा। और देखो ये सबसे गर्म स्थल एशिया का मानते हैं, जिसको हम लोग जैकोबाबाद, ये पाकिस्तान में है। ये पॉइंट भी आप लोग याद रखोगे, एशिया का सबसे गर्म स्थलों में ये माना जाता है, ठीक है भाई। इस्लामाबाद को 14 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को पाकिस्तान की राजधानी घोषित किया गया था, इससे पहले कराची थी। बकिंघम नहर किस राज्य में स्थित है? फटाफट आंसर करोगे भाई। बकिंघम नहर जो है वो किस राज्य में है? इस्लामाबाद है भाई, अभी तो सारे लोग जानते हैं यार, मोटू पतलू की पाठशाला, ये भी पूछने की जरूरत है। बकिंघम नहर अगर पूछा जाएगा तो ये आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर गठित पहला राज्य है। कुचिपुड़ी लोक नृत्य यहीं का है। तेलंगाना की बात करेंगे तो 2 जून 2014 में तेलंगाना की स्थापना होती है। कर्नाटक का एक बहुत प्रसिद्ध नृत्य है जिसको हम लोग यक्षगान बोलते हैं। केरल का मोहिनीअट्टम नृत्य है, ठीक है भाई, याद रहेगा। बकिंघम नहर की देखिए सात सौ छियानवे किलोमीटर ताजी कह सकते हो जल की, यानी कि फ्रेश वाटर की नौगम्य नहर है, जो कि दक्षिण भारत के कोरोमंडल तट को आंध्र प्रदेश के पूर्वी गोदावरी और काकीनाडा शहर से तमिलनाडु के विलुप्पुरम जिले तक ये जोड़ने का काम करती है। ये आपकी बकिंघम नहर, जिसको कोमूर नहर भी कहा जाता है, ये जरूर याद रखिएगा। गणित के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार के रूप में कौन सा दिया जाता है, कौन सा प्रसिद्ध है? इसमें से देखो एशिया का नोबेल पुरस्कार रेमन मैग्सेसे फिलीपींस सरकार देती है। पुलित्जर पुरस्कार पत्रकारिता के क्षेत्र में सर्वोच्च पुरस्कार है। एबल पुरस्कार नॉर्वे की गवर्नमेंट देती है और ये आपका गणित का नोबेल कहा जाता है, इसको गणित क्षेत्र का नोबेल प्राइज कहते हैं, ठीक है भाई, याद रहेगा। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, 19 में जीता है उहलेन बेक ने। दीन इलाही का प्रधान पुरोहित कौन था? अकबर ने क्या किया, पंद्रह सौ बयासी में दीन इलाही धर्म चलाया, जिसका प्रधान पुरोहित बनता है अबुल फजल। कौन बनता है? और बीरबल एकमात्र हिंदू सबसे पहला जो इसको धर्म को ज्वाइन करता है, याद होना चाहिए। टोडरमल साहब ने 1580 में आईन दहसाला की स्थापना की, जो राजस्व विभाग के वहां पर हेड थे। दूध खराब होने का मुख्य कारण क्या है? प्रोटोजोआ है, बैक्टीरिया है, फंगी है या वायरस है? दूध अगर खराब होगा तो मुख्य कारण क्या होगा?
देखो, दूध अगर खराब होगा तो मुख्य कारण हम लोग जानते हैं लैक्टोबैसिलस, ये आप सारे लोग जानते हैं। लैक्टोबैसिलस के कारण ये मिल्क खराब होता है। तो ये जो लैक्टोबैसिलस है ये आपका होता है बैक्टीरिया होता है। प्रोटोजोआ से होने वाले रोगों में मलेरिया जरूर याद रखना है भाई। दूसरा आप काला जार जरूर याद रखोगे, ये भी प्रोटोजोआ से होने वाला रोग है। कवक से गंजापन जरूर याद रखो, इसमें सबसे ज्यादा विद्यार्थी गलती करते हैं और वायरस लगा के आते हैं। भैया जो कवक, जो गंजापन है वो कवक से होता है। किस अर्थशास्त्री ने पहली बार राजनीतिक अर्थशास्त्र शब्द का प्रयोग किया? राजनीतिक अर्थशास्त्र शब्द का जो प्रयोग करने वाले थे वो थे प्यारे विद्यार्थियों प्रोफेसर पीगू। किसने किया? प्रोफेसर पीगू ने ऐसा किया है। और अर्थशास्त्र का जनक अगर कभी आपसे पूछा जाएगा, अर्थशास्त्र के जनक कौन है, तो आप एडम स्मिथ का नाम बताएंगे। चाणक्य को हम लोग कहते हैं, इन्होंने एक किताब लिखी है अर्थशास्त्र। ये अर्थशास्त्र नाम भले ही इसका है लेकिन इसका विषय है राजनीति। और चाणक्य का वास्तविक नाम था विष्णुगुप्त। चाणक्य इसलिए कहा जाता था, चणक उसके पिता का नाम था। ठीक है भैया, याद रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। एडम स्मिथ को हम लोग जानते हैं पूंजीवाद के भी जनक हैं और इनको अर्थशास्त्र का जनक भी कहा जाता है। किस शासक के शासनकाल को संगमरमर का काल कहते हैं? संगमरमर का काल भैया किसको कहते हैं? एक बार तेजी से आंसर कीजिए मेरे प्यारे विद्यार्थियों फटाफट। संगमरमर का काल बच्चे किसको कहा जाता है? देखो संगमरमर या मार्बल का जो एज है या संगमरमर का जो एज है वो बच्चे कहा जाता है शाहजहां को। किसको कहा जाता है? शाहजहां के समय। चित्रकला का स्वर्णकाल जहांगीर के काल को कहा जाता है, दोनों याद रखना है। अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहां से अवशोषित किए जाते हैं? स्मॉल इंटेस्टाइन या लार्ज इंटेस्टाइन या आरबीसी या लीवर? फटाफट आंसर कीजिए भैया। अधिकतम पोषक तत्व कहां से एब्जॉर्ब होते हैं, कहां से अवशोषित किए जाते हैं, ये आप लोगों को आंसर करना है। बोलिए भैया, गुलशन बाबू, गुंजन, शिवेंद्र, मोटू पतलू, फटाफट, मयंक, तेजी से आंसर करोगे। देखो भाई बहुत बढ़िया सवाल है। अधिकतम पोषक तत्व आपके जो हैं वो अवशोषित किए जाते हैं छोटी आंत से। कहां से? छोटी आंत से अवशोषित किए जाते हैं, पॉइंट आपको याद रखना है। ठीक है भाई। आरबीसी का अगर जैविक नाम पूछा जाएगा तो इरिथ्रोसाइट। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? लीवर है। अगला सवाल है, अल्बानिया में किस दिन को मदर टेरेसा दिवस के रूप में मनाया जाता है? 27 सितंबर, 19 अक्टूबर, 24 अक्टूबर, 23 दिसंबर।
अल्बानिया, जहां की मूलतः थी मदर टेरेसा, वहां पर मदर टेरेसा डे कब मनाया जाता है? 27 सितंबर होगा नहीं, टूरिज्म डे होता है, ठीक है। 23 दिसंबर होगा नहीं, किसान दिवस होता है। 24 अक्टूबर होगा नहीं, क्योंकि आपका यूएनए डे होता है। तो जो 29 अक्टूबर है ये मदर टेरेसा डे अल्बानिया में मनाया जाता है। अल्बानिया की राजधानी भैया तिराना है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एनीमिया मुक्त सूचकांक में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य रहा? एनीमिया मुक्त सूचकांक में प्रथम स्थान पर कौन सा राज्य रहा? मध्य प्रदेश, उड़ीसा, राजस्थान, हरियाणा। क्या सही आंसर हो जाएगा भाई? फर्स्ट। देखो यार बहुत बढ़िया से इसको हम लोग कर सकते हैं। एनीमिया, हम लोग कहते हैं खून की कमी हो गई तो एनीमिया हो जाता है, तो एनीमिया मुक्त जो है वो आपका हरियाणा रहा। कौन सा रहा है? हरियाणा। आसन संरक्षण रिजर्व किस राज्य में है? आसन हम लोग जानते हैं अभी हाल ही में रामसर साइट घोषित किया गया था उत्तराखंड में। हाल ही में किस राज्य ने हींग की खेती शुरू की? हींग की खेती हमारे यहां भारत में शुरू हुई है हिमाचल प्रदेश से। कहां से शुरू हुई है भाई? हिमाचल प्रदेश से शुरू हुई है। मेघालय शिलांग कैपिटल है, गारो खासी जयंतिया पहाड़ियां हैं। मणिपुर में एक कुकी ट्राइब, कुकी जनजाति अगर पूछी जाएगी मणिपुर में, और लेप्चा सिक्किम में बहुत बार एग्जाम में आया है, आप लोग जरूर याद रखोगे। अगला सवाल है, राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस कब मनाया जाता है? 26 नवंबर, 21 जून, 23 दिसंबर, 9 नवंबर। क्या आंसर होना चाहिए भाई? देखो यार बढ़िया सवाल है। राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस की अगर कभी भी बात करोगे तो राष्ट्रीय कानूनी सेवा दिवस आपका 9 नवंबर को मनाया जाता है, ठीक है। 23 दिसंबर किसान दिवस, 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस, 26 नवंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय दुग्ध दिवस और संविधान दिवस। पुलिस स्मरण दिवस कब मनाया जाता है? 24 अक्टूबर, 21 अक्टूबर, 8 अक्टूबर, 1 अक्टूबर। फटाफट आंसर कीजिए भाई। पुलिस स्मरण दिवस, देखो भैया पुलिस स्मरण दिवस आपका मनाया जाता है 21 अक्टूबर को, 8 अक्टूबर को वायुसेना दिवस, 1 अक्टूबर को अंतरराष्ट्रीय वृद्धजन दिवस पर अंतरराष्ट्रीय कॉफी डे, और 24 अक्टूबर अभी मैंने बताया यूएनओ डे मनाते हैं। भारतीय अक्षय ऊर्जा दिवस कब मनाया जाता है? 7 अगस्त, 20 अगस्त, 1 अगस्त, 18 जुलाई। फटाफट आंसर कीजिए भैया फास्ट। अरे भैया शेयर करो यार, तुम लोग जितने लोग जुड़े हुए हो एक बार तेजी से सेशन को शेयर कीजिए।
जहां जहां पर हर एक ग्रुप में शेयर करना चाहते हो, जहां जहां पर जुड़े हुए हो वहां पर शेयर कीजिए भैया। देखो यार, भारतीय अक्षय ऊर्जा दिवस पूछा जाएगा 20 अगस्त, 7 अगस्त को अब राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस, 7 अगस्त को राष्ट्रीय हथकरघा दिवस, दोनों मनाते हैं। 18 जुलाई को मंडेला डे मनाते हैं। विश्व मच्छर दिवस यानी कि वर्ल्ड मॉस्किटो डे कब मनाते हैं? 7 अगस्त, 20 अगस्त, 1 अगस्त, 18 जुलाई। ऑप्शन सेम है, क्वेश्चन बदल गया। वर्ल्ड मॉस्किटो डे पूछा गया है भाई। देखो वर्ल्ड मॉस्किटो डे अगर कभी भी पूछा जाएगा तो वर्ल्ड मॉस्किटो डे आपका ट्वेंटी अगस्त हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैविक किसानों की संख्या सबसे अधिक किस देश में है? सबसे अधिक जैविक किसान ये कह सकते हो ऑर्गेनिक फार्मर्स जो हैं वो किस कंट्री में है? क्या अमेरिका में है? बिल्कुल भी नहीं। क्या जापान में? बिल्कुल भी नहीं। नेपाल भी नहीं। सही आंसर आपका क्या हो गया? इंडिया। और पहला पूर्ण जैविक राज्य भी भारत के सिक्किम को घोषित किया गया था। लक्ष्मी विलास बैंक का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई, कलकत्ता, दिल्ली या चेन्नई? लक्ष्मी विलास बैंक, फटाफट आंसर दीजिए भैया। बिल्कुल बच्चे बिल्कुल। देखो लक्ष्मी विलास बैंक के अगर हेडक्वार्टर की बात करोगे, लक्ष्मी विलास बैंक का हेडक्वार्टर चेन्नई में, ठीक है, चेन्नई में। स्वच्छ सर्वेक्षण रैंकिंग में दूसरे स्थान पर कौन सा शहर है? इंदौर, मुंबई, सूरत, लखनऊ। पहले स्थान पर तो सब लोग जानते हैं भैया, इंदौर पहले भी नंबर वन था, इस बार भी नंबर वन है, 1920 दोनों में। इस बार दूसरे स्थान पर आ गया है सूरत। पहले एमपी का ही शहर था, इस बार भैया सूरत आ गया है, आपको ये पॉइंट याद रखना। तीसरे नंबर पर नवी मुंबई आ गया है, नवी मुंबई। माधव प्रसाद घिमिरे ये कौन थे? इनका हाल ही में निधन हुआ था। एक लेखक थे, एक कवि थे, एक नेता थे या एक खिलाड़ी थे। माधव प्रसाद घिमिरे का नाम पूछा गया है, फटाफट आप लोग आंसर कीजिए भैया। देखो यार, माधव प्रसाद घिमिरे अगर पूछा जाएगा एक कवि थे। अगला सवाल है, विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस कब मनाया जाता है? 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योगा डे होता है, 22 मार्च को वर्ल्ड वाटर डे होता है, 14 अगस्त को वर्ल्ड लिजार्ड डे और पाकिस्तान अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है, और वरिष्ठ नागरिक दिवस आपका सीनियर सिटीजन डे 21 अगस्त को मनाया जाता है। अगला सवाल है, ट्राईफोर्ट ये जो परियोजना किससे संबंधित है? मेडिकल, रेलवे, ट्राइब्स, लेडीज। फटाफट आंसर कीजिए भैया। ट्राईफोर्ट जो परियोजना है ये आपका किससे संबंधित है? क्या मेडिकल से है, रेलवे से है, ट्राइब से या लेडीज से? देखो भैया बहुत बढ़िया सवाल है। ट्राईफोर्ट परियोजना अगर पूछा जाएगा तो ये ट्राइब से रिलेटेड है। किससे रिलेटेड है आपका? ट्राइब से रिलेटेड है, ये आपको क्लियर होना चाहिए। टीएनटी जानते हैं ना, ट्रिनिडाड एंड टोबैगो, इसको टीएनटी बोलते हैं। टीएनटी के प्रधानमंत्री कौन है? Keith Rowley, Mohammad Dewani, Jean Castex, Lotay Tshering. क्या सही आंसर हो जाएगा?
ट्रिनिडैड एंड टोबैगो के प्रेसिडेंट बच्चे कौन हैं? ट्रिनिडैड एंड टोबैगो के अगर प्रेसिडेंट पूछे जाएंगे तो कीथ राउले हैं। जीन कास्टिक्स आपके फ्रांस के और लोत्से तेसरिंग ये भूटान के प्रधानमंत्री हैं। अगला है एक संकल्प बुजुर्गों के नाम, ये अभियान है किसने शुरू किया? यूपी, एमपी, राजस्थान, केरला। एक संकल्प बुजुर्ग, ट्राइब्स मतलब जनजाति, ठीक है भाई, जनजाति बोलते हैं यार ट्राइब्स। एक बार भैया लाइक जरूर कीजिए जितने लोग जुड़े हुए हैं, फटाफट से लाइक करोगे, शेयर करोगे। एक संकल्प बुजुर्गों के नाम शुरू किया गया मध्य प्रदेश, किल कोरोना मध्य प्रदेश, इंतजार आपका मध्य प्रदेश, रोको टोको अभियान मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश ने एकदम अभियानों की झड़ी लगा दी थी भाई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नीलांबर पीतांबर ये जल समृद्धि योजना किस राज्य से संबंधित है? बिहार, झारखंड, दिल्ली, उत्तर प्रदेश। नीलांबर पीतांबर जल समृद्धि योजना झारखंड से रिलेटेड है। वन अरेंज्ड मर्डर पुस्तक किसके द्वारा लिखी थी? किरण देसाई, चेतन भगत, सलमान रुश्दी, अमिताभ घोष। फटाफट आंसर देते रहिए भैया तेजी से। देखो बच्चे, वन अरेंज्ड मर्डर अभी सबसे युवा राइटर चेतन भगत ने अनाउंस किया था कि हमारी एक नई होगी भाई रचना। ये बड़े विवादास्पद राइटर रहते हैं, सैटेनिक वर्सेस, मिडनाइट चिल्ड्रन जैसी बहुत महत्वपूर्ण कृतियां इनके द्वारा रचित हैं। अभी हाल ही में किस राज्य ने जल संकट को सॉल्व करने के लिए इजराइल के साथ समझौता किया? यूपी, एमपी, राजस्थान या पंजाब? इजराइल के साथ समझौता किया है जल संकट को हल करने के लिए, ऐसा बच्चे किस राज्य के द्वारा किया गया? क्या करेक्ट आंसर होना चाहिए? देखो, जल संकट को सॉल्व करने के लिए जो राज्य ने समझौता किया है वो है सबसे बड़ा राज्य, जो कि हम लोग कहते हैं भैया उत्तर प्रदेश, ठीक है। जो बुंदेलखंड वाला एरिया है, खासकर वहां पर जो समस्या है उसको दूर करने के लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अश्विनी भाटिया किस बैंक के एमडी बने भाई? अश्विनी भाटिया पूछा जाएगा तो एसबीआई के। आर्थिक सर्वेक्षण किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? भारत सरकार या भारतीय सांख्यिकी संस्थान, वित्त मंत्रालय, योजना आयोग। देखो हम सारे लोग जानते हैं यार, इकोनॉमिक सर्वे जब आता है तो हमेशा इकोनॉमिक सर्वे हो, बजट हो, सब फिनेंस मिनिस्ट्री। और भारत की पहली महिला पूर्ण रूपेण वित्त मंत्री पूछे जाएंगे तो निर्मला सीतारमण। योजना आयोग 15 मार्च 1950 को बना था, जो कि समाप्त हुआ, इसके स्थान पर नीति आयोग बनाया मोदी जी ने 1 जनवरी 2015 को, ठीक है भाई। तो बहुत दूर होने से क्या मतलब होता है? कहते हैं इजराइल तो बहुत दूर है। अगला सवाल, हिरोशिमा जापान के किस द्वीप पर स्थित है? हिरोशिमा जहां पर अमेरिका ने परमाणु बम गिराया था 6 अगस्त 1945 को और 9 अगस्त 1945 को उसके दूसरे शहर नागासाकी पर गिराया था। ठीक है, तो आपको यह बताना है भैया हिरोशिमा जापान के किस द्वीप पर स्थित है? आंसर हो जाएगा होन्सु। और ये जापान का सबसे बड़ा द्वीप भी है। ये सारे के सारे होक्काइडो, शिकोको, क्यूशु सभी के सभी द्वीप ये जापान के ही हैं भाई, सभी के सभी जो हैं वो जापान के ही हैं। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। वुड बफेलो नेशनल पार्क निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? Canada, Switzerland, USA, Singapore. Wood buffalo national park बच्चे जो है ये आपका किस देश में स्थित है? बोलोगे भाई फास्ट। देखो भैया वुड बफेलो नेशनल पार्क अगर पूछा जाएगा तो ये आपका कनाडा में है। कनाडा सबसे लंबी, भारत की जो सबसे लंबी तटरेखा है वो आपकी कनाडा की है। स्विट्जरलैंड की राजधानी जरूर याद रखोगे यार, बर्न है। ठीक है, अगला सवाल है Teesta hydro electric power plant, Teesta hydro electric power plant किस राज्य में है? उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम। क्या आंसर हो जाएगा भैया? Teesta hydro electric power plant अगर पूछा जाएगा सिक्किम, सिक्किम की राजधानी हम लोग जानते हैं गंगटोक है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चेराव किस राज्य के लोगों के द्वारा किया जाने वाला एक महत्वपूर्ण नृत्य भी है? चेराव। फटाफट आंसर कीजिएगा भैया, ये जो चेराव है ये क्या है? देखो बच्चे, चेराव अगर पूछा जाएगा तो चेराव एक मिजोरम का बड़ा प्रसिद्ध नृत्य भी है, एक ट्राइब भी है। असम में अगर पूछा जाए सोनोवाल ट्राइब है। सिक्किम की अगर पूछा जाएगा, हम लोग जानते हैं एकमात्र ऐसा राज्य है जो नेपाल के सीमा से, चीन की सीमा से, भूटान की सीमा से स्पर्श करता है, वो एकमात्र राज्य सिक्किम है। अगला सवाल है, पश्चिम बंगाल में दार्जिलिंग एक शहर है जो कौन सी नदी के किनारे है? अलकनंदा, तीस्ता, हुगली, गंगा। दार्जिलिंग बच्चे किस नदी के किनारे स्थित है? एक बार तेजी से आप लोग आंसर कीजिए भाई। देखो यार बड़ा मस्त सवाल है। Darjeeling means West Bengal, West Bengal means हो जाएगा भैया तीस्ता। अलकनंदा के किनारे बद्रीनाथ है, कलकत्ता हुगली हो गया। गंगा हम लोग जानते हैं भारत की सबसे लंबी नदी है, 2510 किलोमीटर भारत में विस्तार है, टोटल लंबाई है 2525 किलोमीटर।
ठीक है भैया, क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। कौन सा सही नहीं है एक बार बताइएगा फास्ट। कौन सा इसमें से सही नहीं है एक बार तेजी से आंसर कीजिए। देखो भैया, सरदार सरोवर बांध है नर्मदा नदी पर, बिल्कुल सही है हंड्रेड परसेंट। भाखड़ा नांगल सतलज पर बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। टिहरी बांध सबसे ऊंचा बांध है भागीरथी पर हंड्रेड परसेंट। इंदिरा सागर बांध कृष्णा नदी पर नहीं है। इंदिरा सागर बांध अगर पूछा जाएगा तो ये किस पर है? नर्मदा नदी पर है, तो ये आपका गलत हो जाता है, यानी कि मिसमैच कौन सा हो गया? ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है बच्चे, चलिए आगे बढ़ते हैं। शंकराचार्य मंदिर भारत के किस राज्य में है? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, गुजरात। शंकराचार्य आंसर कीजिए भाई। विक्रांत बाबू बिल्कुल देख रहे हैं आपका, विक्रांत आंसर करते जाओगे। अभिषेक यादव, पूजा वर्मा, प्रशांत, शुभम पांडे, बोलिए भैया सही उत्तर क्या होगा इसका? देखो भाई, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा जम्मू और कश्मीर। क्या हो जाएगा? जम्मू एंड कश्मीर इस प्रश्न का सही उत्तर आपका हो जाएगा। ठीक है, शंकराचार्य मंदिर वहीं पर स्थित है। फूलों की घाटी कहाँ है? उत्तराखंड में, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, बुद्ध अंतरराष्ट्रीय परिपथ ये किस शहर में है? न्यू दिल्ली, ग्रेटर नोएडा, गाजियाबाद या लखनऊ? देखो भाई, बुद्ध अंतरराष्ट्रीय परिपथ की अगर कभी भी बात करते हैं तो बुद्ध अंतरराष्ट्रीय परिपथ जो है ये आपका ग्रेटर नोएडा में है। कहां पर है? ग्रेटर नोएडा में है। गाजियाबाद की जब हम लोग बातचीत करते हैं तो हम लोग जानते हैं गाजियाबाद है, मेरठ है, ये सब आपका हिंडन नदी के किनारे है, याद रखिएगा। लखनऊ गोमती नदी के किनारे स्थित है। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है ये आपका किस राज्य में स्थित है? Baba Saheb Ambedkar international airport. Baba Saheb Ambedkar international airport अगर कभी भी पूछा जाएगा तो आपका बच्चे आंसर होना चाहिए महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में कहा? नागपुर में। गोवा एयरपोर्ट का नाम डाबोलिम एयरपोर्ट है। कौन सा? डाबोलिम। एज अगेंस्ट ऑड्स ये किसकी बायोग्राफी है? सानिया मिर्जा, युवराज सिंह, मैरी कॉम, कपिल देव। क्या आंसर हो जाएगा भाई? बिल्कुल अभिषेक आपका सही था भाई, बहुत बढ़िया।
बोलो भाई, सही आंसर करते रहोगे जितने लोग भी जुड़े हुए हैं हमारे साथ। बिल्कुल सही है, इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? एस अगेंस्ट ऑड्स जो है सानिया मिर्जा की। किसकी है बच्चे? सानिया मिर्जा। अगला सवाल है, युकी भांबरी किस खेल से जुड़े खिलाड़ी हैं? युकी भांबरी टेनिस, कुश्ती, स्कीइंग या तैराकी? देखो बच्चे, अगर कभी भी युकी भांबरी पूछा जाएगा किस खेल के जुड़े खिलाड़ी हैं तो युकी भांबरी आपका हो जाएगा, क्या हो जाना चाहिए? टेनिस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? सब्जी अनुसंधान संस्थान, फटाफट आंसर कीजिए भाई। बोलिए हैप्पी, अभिषेक यादव, अप्पू कुमार पंडित, आंसर करते रहोगे भैया? बिल्कुल बच्चे, देखो एक बात याद रखना है आपको, ये जो सब्जी अनुसंधान संस्थान है ये आपका उत्तर प्रदेश के वाराणसी में स्थित है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। यूपीएससी के सदस्यों को <clears throat> कितने टेन्योर के लिए किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है, ये आप लोगों को बताना है। यूपीएससी मतलब article 315 union public service commission का उल्लेख किया गया है। इसके जो भी सदस्य हैं, इसके बच्चे जो भी सदस्य होते हैं, उन सदस्यों को जो नियुक्त किया जाता है वो छह वर्ष के लिए राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है, राष्ट्रपति के द्वारा, और छह वर्ष के लिए नियुक्त किया जाता है। आर्टिकल नंबर 315 में यूपीएससी का प्रावधान किया गया है। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। भारतीय सिविल सेवा शुरू करने का अधिकार किसे है? राज्यसभा, उपराष्ट्रपति, संसद या राष्ट्रपति? सिविल सर्विस शुरू करने का अधिकार आर्टिकल नंबर 312 में दिया गया है और ये आपका राज्यसभा करती है। तो आंसर क्या हो जाएगा? या राज्यसभा हो जाएगा। उपराष्ट्रपति महोदय से कोई लेना देना नहीं, संसद से नहीं, राष्ट्रपति से नहीं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत का सर्वोच्च न्यायालय का गठन कब हुआ? उन्नीस सौ उनचास को, 1950 को, 1955 को या उन्नीस सौ सत्तावन को?
देखो सुप्रीम कोर्ट के गठन की बात की गई है तो निश्चित रूप से इंपॉर्टेंट है। सुप्रीम कोर्ट का जो गठन किया गया वो बच्चे 1950 में किया गया। कब किया गया बच्चे? 1950 में किया गया। ये पॉइंट आपको याद रखना। पचपन में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना होती है। सत्तावन में गोविंद वल्लभ पंत को भारत रत्न मिलता है। उनचास, एक जनवरी उनचास को, उन्नीस सौ उनचास को आरबीआई का नेशनलाइजेशन होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चुनाव प्रचार प्रसार मतदान के कितने घंटे पहले बंद कर दिया जाता है? फटाफट आंसर कीजिए भाई। इलेक्शन जो कैंपेनिंग है वो मतदान से कितने समय पहले बंद हो जाती है? याद रखना है वो आपको मतदान से 48 घंटे पहले ये इलेक्शन कैंपेनिंग आपकी बंद कर दी जाएगी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस अवधि के लिए भारत में महान्यायवादी को नियुक्त किया जाता है? अटॉर्नी जनरल को जो नियुक्त किया जाता है वो कितनी अवधि के लिए अगर पूछा जाएगा तो अटॉर्नी जनरल का कोई भी टेन्योर फिक्स नहीं है। During the pleasure of president, जब तक राष्ट्रपति महोदय चाहेंगे तब तक भारत के महान्यायवादी यानी कि भारत के सर्वोच्च विधि अधिकारी अपने पद पर रह सकते हैं, ऐसा प्रावधान संविधान में है। तो इनका टेन्योर कोई भी फिक्स नहीं है। कौन सा पद राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत धारण नहीं करता है पद? क्या यूपीएससी का अध्यक्ष है, महान्यायवादी, राज्यपाल? देखो ये सभी के सभी धारण करेंगे, लेकिन यूपीएससी का चेयरमैन नहीं धारण करेगा पैंसठ वर्ष या छह वर्ष, ये याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। एक वर्ष में अधिकतम कितने व्यक्तियों को भारत रत्न दिया जा सकता है? दो, तीन, चार, पांच। उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न की शुरुआत हुई और उन्नीस सौ चौवन में जब भारत रत्न की शुरुआत हुई तो तीन लोगों को उन्नीस सौ चौवन में दिया गया था, ठीक है भाई, तीन लोगों को। और रिसेंटली भी दिया गया कितने लोगों को? तीन लोगों को 2019 में। तो ये भी आपको याद रखना है भैया, ठीक है, तीन लोगों को अधिकतम। सिडबी का मुख्यालय कहां पर है? सिडबी बेंगलुरु में है नहीं, बेंगलुरु वृषभावती नदी के किनारे भारत का सिलिकॉन सिटी। कोलकाता महलों का शहर बिल्कुल हटा दीजिए, जॉब चार्नॉक ने स्थापित किया। लखनऊ नवाबों का शहर बोला जाता है, ठीक है, लेकिन मुख्यालय जो है वो मुख्यालय आपका लखनऊ में सिडबी का है। Small industries development bank of India का मुख्यालय लखनऊ में। घुमरा याद रखिएगा, घुमरा लिखा हुआ है, घूमर नहीं लिखा हुआ है। ये बच्चे जो लोक नृत्य है कहाँ का है? घुमरा। घुमरा आपका उड़ीसा का है। और अगर मैं यहां पर घूमर लिख दूं, घूमर, तो घूमर आपका हो जाएगा भैया राजस्थान। और घुमरा या घुमरा कहाँ का हो जाता है? उड़ीसा का हो जाता है। ठीक है प्यारे विद्यार्थियों, आगे बढ़ते हैं। मरणोपरांत अब तक कितने लोगों को भारत रत्न प्रदान किया जा चुका है?
ग्यारह, बारह, तेरह या चौदह? <clears throat> आंसर कीजिए भैया। मरणोपरांत कितने लोगों को भारत रत्न दिया जा चुका है? अगर ये पूछा जाएगा तो आपका आंसर क्या होना चाहिए भाई? फोर्टीन लोगों को मरणोपरांत भारत रत्न दिया जा चुका है। अगला सवाल है, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में दलबदल विरोधी कानून दिया गया है? दूसरी में, तीसरी में, आठवीं में या दसवीं में? देखो भैया, दल बदल विरोधी जो कानून है वो आपका दिया गया है दसवीं अनुसूची में। आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का वर्णन किया गया, बाईस भाषाओं को आठवीं अनुसूची में, ठीक है। अगला सवाल है, ब्लूटूथ की जो खोज है वो किसने की? Jaap Haartsen, Louis Pasteur, Jonas Salk या अल्बर्ट सेविन ने? फटाफट आंसर करोगे भैया तेजी से। देखो, लुई पास्चर ने रेबीज का टीका बनाया, जॉन साल्क ने पोलियो वैक्सीन बनाया, पोलियो ड्रॉप अल्बर्ट सेविन ने बनाया, और जाप हार्टसन ने ब्लूटूथ का आविष्कार किया था, जॉप हार्टसन ने, ठीक है। अगला सवाल है, छात्र युवा संघर्ष समिति कौन सी पॉलिटिकल पार्टी से संबंधित है? Bharatiya Janata Party, Indian National Congress, AIFB, Aam Aadmi Party. देखो, छात्र संघर्ष या छात्र युवा संघर्ष समिति आम आदमी पार्टी की एक है, और आम आदमी पार्टी की स्थापना 2012 में हुई है। कांग्रेस की स्थापना अठारह में सबसे पुरानी पार्टी है भाई। भारतीय संविधान में कौन सा मौलिक अधिकार तस्करी, मजदूरी, श्रम और 14 वर्ष से कम आयु के तहत काम करने वाले बच्चों को प्रतिबंधित करता है? क्या आंसर होना चाहिए भैया इसका? बिल्कुल बेहतरीन क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा आपका शोषण के विरुद्ध अधिकार, ठीक है। चलिए, 1928 में स्थापित जो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी थी उसके नेता कौन थे? चंद्रशेखर आजाद। भूटान अपनी सीमा को सीमा को किस भारतीय राज्य के साथ स्पर्श नहीं करता है? तो बड़ा आसान है यार, साहब याद रखो, भूटान के लोग साहब को साहब कहते हैं ना। सिक्किम, असम, अरुणाचल और क्या हो जाएगा? बंगाल, ठीक है। अब देखो यहां पर सिक्किम है, बंगाल है, अरुणाचल है, मेघालय को स्पर्श नहीं करता है, ठीक है। भूटान जो है वो मेघालय को स्पर्श नहीं करेगा। किदाम्बी श्रीकांत किस खेल से जुड़े हैं? Tennis, badminton, cricket, squash. इसके बाद आप सारे लोग 10 बजे भी मेरे साथ जुड़िएगा wifistudy मेन चैनल पर। इसका सही आंसर बच्चे क्या हो जाएगा? बैडमिंटन, ठीक है भाई, याद रहेगा। तो यहीं तक रखते हैं हम लोग प्यारे विद्यार्थियों, जितने लोग भी हमारे साथ जुड़े हुए हो बिल्कुल यहीं तक रखते हैं। अभी 10 बजे आप लोग मेरे साथ जुड़ेंगे। कहाँ पर जुड़ेंगे 10 बजे? 10 बजे आप सभी लोगों को मेरे साथ जुड़ना है wifistudy मेन चैनल पर।
वहां पर ताबड़तोड़ तरीके से हम लोग स्टैटिक जीके के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है भैया, याद रहेगा। एक बार मैं फिर से बता दूं कि सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आप सारे लोग भैया सब्सक्रिप्शन जरूर कर लीजिए। और सब्सक्रिप्शन करने के लिए आप सारे लोगों को एक ही कोड लगाना है, कैपिटल लेटर में बगैर किसी स्पेस के ए बी सर टेन लिखिए, रेफरल कोड बॉक्स में अप्लाई कर दीजिए, डिस्काउंट निश्चित रूप से होगा। कॉम्बैट में आप सारे लोग इनरोलमेंट करो और बढ़िया प्रदर्शन कीजिए, अप टू हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप फ्री में इनरोलमेंट करोगे ए बी सर टेन कोड से। सारे लोग अभी क्लास के बाद में सभी लोग इनरोलमेंट कर लेंगे। ठीक है भाई, कोई भी ऐसा विद्यार्थी नहीं होना चाहिए जो इनरोलमेंट ना करे यहां पर। ठीक है बच्चे, तो बिल्कुल सेशन अच्छा लगा हो तो एक बार लाइक कीजिए, शेयर कीजिए जबरदस्त तरीके से, और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। ओके, थैंक यू एवरीवन, जय हिंद। कहीं मत जाइए, अभी दस बजे मेरे साथ wifistudy मेन चैनल पर जरूर जुड़िए। Thank you.